प्रिय विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। आज हमारी जो क्लास होने वाली है वो प्रश्नमाला दो दशमलव दो के प्रश्न नंबर तीन से आज हम आगे बढ़ने वाले हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि मेरा मानना है कि आपने इसके पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को देखा होगा। Part first introduction section, part second दो दशमलव एक और दो दशमलव दो के प्रश्न नंबर एक और दो पर हम अपनी बात रख चुके हैं। आपको उन प्रश्नों को बताया जा चुका है प्यारे विद्यार्थियों। तो आज हम शुरू करें प्रश्न नंबर तीसरा, जो कि प्रश्नावली दो दशमलव दो का है। हम यहाँ पर बात कर रहे थे शून्यकों वाली, और हम इसकी शून्यक निकालने थे हमको, और शून्यक निकालने के बाद में आपको जांच करनी कि वास्तव में जो आपने शून्यक जो निकाले वो वास्तव में सत्य है या नहीं है। यानी आपने जो शून्यक निकाले हैं वो शून्यक उस जो बहुपद है उसका मान है या नहीं, यानी उस बहुपद के वो शून्यक है या नहीं, इसकी जांच से संबंधित हमारा कार्य चल रहा था और उसी कार्य को आज हम आगे बढ़ा रहे हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट और सेकंड हमने भाग जो हमारा सेकंड था, इसका पार्ट सेकंड जो हमारी क्लास कल आई थी उस पे हमने बिल्कुल उसको अच्छे से वहाँ पर बताया है। आज हम इसके तीसरे प्रश्न पर बात कर रहे हैं। आपके पास द्वि द्विघात बहुपद है, इसके आपको गुणनखंड करने यानी फैक्टर करने सीधे सीधे जो कक्षा आठ के अंदर हम करते थे। तो यहाँ पर इसको सात माइनस के सात एक्स को बीच में लिख सकता हूँ मैं, ये आ गया छः एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स माइनस का तीन। और शून्य ज्ञात करने के लिए इस एक्स के कितने मान निकलेंगे, आपके पास दो निकलेंगे। और दो कब निकलेंगे, यानी उनमें से कोई सा भी मान अगर यहाँ पर रखें तो पूरा पूरे को क्या करेगा, जीरो। यानी कि जो ये एफ एक्स है बराबर क्या आ गया छः एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस तीन, और जैसे हम शून्य निकालेंगे तो किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के। तो आप इसको लेते हैं, हम वापस लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर छः एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स माइनस का तीन बराबर जीरो। गुणा करने पर तो कितना आना चाहिए, छत्तीस अट्ठारह माइनस के अट्ठारह आना चाहिए, माइनस के अट्ठारह एक्स स्क्वायर आना चाहिए। जोड़ने पर कितना आना चाहिए, माइनस का सात एक्स। अब इस अट्ठारह के कितने टुकड़े हो सकते हैं, अट्ठारह एक कम अट्ठारह एक टुकड़ा तो ये हो सकता है, नौ दून अट्ठारह एक ये हो सकता है, छत्तीस अट्ठारह ये हो सकता है। अब आपके पास ये तीन टुकड़े हैं, इन तीन टुकड़ों में से आपको चयनित या चयन करना है कि जोड़ने पर तो माइनस का सात एक्स आ जाए और गुणा करने पर आ जाए माइनस का अट्ठारह एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर देखो छत्तीस अट्ठारह, छः तीन नौ जोड़ेंगे तो नौ हो गया, छः में से तीन घटाएंगे तो तीन रह गया, वो छः में से तीन घटाए तो तीन रह गया, तो ये तो फेल हो गया। अट्ठारह एकम अट्ठारह, अट्ठारह एक उन्नीस, ये भी फेल हो गया। अब इसको देखो यहाँ पर है माइनस का सात, ये माइनस का, ये हो गया प्लस का, प्लस के दो में से माइनस का नौ गया तो माइनस का सात बचा, यहाँ पर एक्स, यहाँ पर एक्स, ठीक है। तो ये आ गया माइनस का सात एक्स, जोड़ने पर तो कंडीशन आई गई। गुणा करने वाली देखो माइनस का और ये प्लस का गुणा करेंगे तो माइनस, नौ दूना अट्ठारह के अट्ठारह, एक्स को एक्स से गुणा किया तो एक्स स्क्वायर आ गया। तो आपके पास जो ये माइनस का सात एक्स है, इसको दो भागों में आपने तोड़ा, यानी दो इसके टुकड़े किए, वो टुकड़े क्या हो गए आपके पास छः एक्स स्क्वायर माइनस का नौ एक्स प्लस का दो एक्स माइनस का तीन बराबर जीरो। अब देखते हैं यहाँ पर आपको यहाँ पर कॉमन निकालना है, इन दोनों में से कॉमन आ रहा है तीन एक्स, यहाँ गया तीन दूना छः दो, ये एक्स स्क्वायर में से एक्स एक्स बाहर तो एक्स रह गया, माइनस का तीन तिया नौ, एक्स बाहर है ही, प्लस यहाँ पर कॉमन लिया एक, यहाँ पर आ गया दो एक्स माइनस का तीन बराबर जीरो। अब इन दोनों में से ढूंढना है कि उभयनिष्ठ कौन सा है, यानी कॉमन कौन सा है। तो यहाँ पर जो कॉमन आपके पास आ रहा है वो आ रहा है दो एक्स माइनस तीन, और बच क्या रहा है एक तो तीन एक्स प्लस एक, यहाँ पर आ गया तीन एक्स प्लस एक बराबर जीरो, इसलिए क्योंकि शून्य निकालना है हमको। अब ये जो डिब्बा है जीरो के बराबर कर लो एक बार, तो ये आ गया दो एक्स माइनस का तीन बराबर जीरो, तो दो एक्स बराबर तीन चले गए इधर तो प्लस का तीन हो गया, तो एक्स बराबर आ गया तीन बटा दो। इसके बाद में अब दूसरा देखो तीन एक्स प्लस एक बराबर जीरो, तो एक को उधर भेजते हैं, पक्षांतरण करते हैं, पक्षांतरण करते हैं तो माइनस ये प्लस का इधर जाके किसका हो जाएगा माइनस का, तो एक्स बराबर माइनस एक बटा तीन। ये आपके पास दो शून्य का आपने यहाँ पर प्राप्त कर लिए, एक शून्य का जो मान आया वो शून्य का मान आपके पास आया तीन बटा दो, और दूसरा जो शून्य का हमने यहाँ पर निकाला ये दूसरे शून्य का जो मान हमारे पास आया माइनस का एक बटा तीन आया। अब आपने ये कार्य तो कक्षा नौ तक का ही किया है, आपने दसवीं का कुछ भी नहीं किया अभी तक, और भी कक्षा आठ तक ही किया है। कक्षा आठ के अंदर आपके पास ये गुणनखंड के रूप में प्रश्नावली है, वहाँ पर आपको गुणनखंड करने होते हैं, और गुणनखंड ये कक्षा आठ तक के किए हैं। अब कक्षा दस के लिए, कक्षा दस के लिए उसने कहा कि सत्यता की आपको जांच करनी है, यानी बहुपद के जो बहुपद में जो शून्य और उसके गुणांकों के मध्य जो संबंध है उसकी सत्यता की जांच करनी है। तो अब यहाँ पर हम करते हैं इसकी सत्यता की जांच, ये सत्यता की जांच। अब देखो प्यारे विद्यार्थियों, मैंने आपको बता रखा है सबसे पहले शून्यकों का योग, शून्यकों का योग मैंने आपको बताया था, इसका सूत्र लिखा था हमने, शून्यकों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या था, माइनस एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। हमने इसको माइनस बी बटा ए भी लिखा था, लेकिन आप तो हिंदी में लिखें जिससे कि आपकी गलत होने की संभावना नहीं रहेगी। तो ये अल्फा प्लस बीटा, अल्फा और बीटा के मान आपने निकाल रखे, ये आ गया तीन बटा दो प्लस माइनस का एक बटा दो, माइनस इसलिए मैंने इसको कोष्टक में रखा है, ये माइनस एक्स का गुणांक, यहाँ पर एक्स के आगे कौन है, सात नहीं है, माइनस का सात, तो यहाँ लिखेंगे माइनस का सात बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है यहाँ पर छः, ये मैंने यहाँ पर छः लिखा। देखो तीन बटा दो प्लस को माइनस से गुणा किया तो माइनस एक बटा तीन बराबर माइनस का सात बटा छः। अब इसको लघुत्तम ले लेते हैं, छः आ गया, तीन बार गया, तीन तीन नौ, ये तीन दूना छः दो बार गया दो, बराबर माइनस का सात बटा छः। ठीक है, यहाँ पर कितना आ गया, माइनस का सात बटा छः आ गया। अब देखिए माइनस का सात बटा छः और आपने ये माइनस, यहाँ पर ये माइनस और था आगे, ये ध्यान रखना, ये माइनस आगे और चल रहा है अभी तो, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, नौ में से दो गया तो कितना बचा सात बटा छः बराबर सात बटा छः। आपने दोनों तरफ आपके सही आए, तो इसका मतलब आपने कह दिया कि सर जो हमने जो शून्य निकाले हैं वो बिल्कुल शून्य क्या है, सत्य है, जो भी शून्य का मान निकला वो बिल्कुल सही मान है। अब दूसरे, ये तो हमने शून्य को योग लेकर हमने इसकी जांच की है। अब दूसरे नंबर पे जो आता है वो आता है शून्यकों का गुणनफल। यहाँ पर देखो शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल, लो गुणनफल करना है आपको, तो क्या है यहाँ पर आपके पास सूत्र, यहाँ पर सूत्र आता है अचर पद बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक, यही मैंने आपको वहाँ पर समझा रखा है। अब देखिए यहाँ पर शून्यकों का गुणनफल यानी alpha dot beta is equal to अचर कांस्टेंट वैल्यू, कांस्टेंट वैल्यू क्या है यहाँ पर, आप कहेंगे सर माइनस का तीन है बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है छः है, अल्फा, अल्फा का मान कितना है आपने निकाल रखा तीन बटा दो इंटू बीटा की वैल्यू माइनस का एक बटा तीन, ये माइनस का एक बटा तीन, तीन से तीन कट गया, इधर देखो तीन एकम तीन, तीन दूना छः, यानी माइनस का एक बटा दो रह गया इधर, माइनस का एक और ये कितना हो गया दो, बराबर माइनस एक बटा दो। बताओ आपने जो मान निकाले वो दोनों साइड आपके पास बराबर आए कि नहीं आए, तो आप कह देंगे सर यहाँ पर एल एच एस और आर एच एस यानी शून्य को का गुणनफल जो हमने निकाला है उसको जांच किया है, और जो हमको यहाँ पर इस सूत्र के रूप में आपको जो आ, इसकी तुलना करनी है, जो आपको ये यहाँ पर द्विघात बहुपद दे रखा उसके अनुसार हमने जब शून्य को का गुणनफल निकाला तो भी माइनस का एक बटा दो आया। इसका अर्थ जो हमने जो इसके शून्यकों के मध्य गुणांक और शून्यकों के मध्य का जो संबंध है, जो रिलेशन है, वो बिल्कुल सत्य है। तो यहाँ पर लिखेंगे अतः शून्य को व गुणांकों का संबंध, गुणांकों का संबंध सत्य है, सत्य है। इस तरीके से आपको करना चाहिए, सवाल कोई सा भी हो, आपको ये आपको आठवीं तक की कहानी लिखनी है, उसके बाद में सीधे दसवीं पे आ गए, ये दो लाइनें आपको याद है, सूत्र याद है दोनों, तो फिर आपने आसानी से इन प्रश्नों को हल कर लोगे। अब बढ़ते हैं इसका प्रश्न नंबर चार, फोर्थ प्रश्न। ये आपकी जो डिस्प्ले पर, आपके मॉनिटर के डिस्प्ले पर आपके बीच ये प्रश्न आ गया। प्रश्न है फोर you square plus आठ यू. अब इसके शून्यक निकालने हैं सबसे पहले तो। अब शून्यक निकालने के लिए हमने कहा था कि सर जो ये बहुपद है, ये बहुपद का मान जीरो हो जाएगा तब आपको शून्यक प्राप्त हो जाएगा। तो इस पूरे बहुपद का मान क्या कर दिया हमने, जीरो के बराबर किया। अब यहाँ पर देखो इसको वापस लिख दिया मैंने फोर you square plus आठ यू बराबर जीरो। अब इन दोनों में देखो गुणनखंड क्या है, आपको तो कॉमन लेना है, यहाँ पर चार you common आ गया, क्या बचा you plus चार दूना आठ यू बाहर है ये आपके पास बराबर जीरो। अब चार यू बराबर जीरो तो चार चले गए बटे में, तो यू बराबर जीरो बटा चार, तो यू बराबर क्या हो गया जीरो। यानी पहला जो आपने शून्य निकाला वो क्या आ गया, जीरो आ गया। अब दूसरा देखो you plus दो बराबर जीरो, तो यू बराबर ये दो इधर गया तो माइनस का दो आ गया। ये लो आपने दोनों शून्य निकाल लिए। अब आपको सत्यता की जांच करनी है। लो भाई यहाँ पर सत्यता की जांच करते हैं। ये सत्यता की जांच नंबर एक योग के रूप में करेंगे हम, वही शून्यकों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस एक्स का गुणांक। अब यहाँ पर एक्स नहीं है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यू है, तो आप चाहो तो यहाँ पर यू का गुणांक भी लिख सकते हो, बटा किसका, एक्स स्क्वायर का, तो यहाँ पर क्या आएगा you square का गुणांक लिख सकते हैं आप। अरे एक्स स्क्वायर का गुणांक भी लिख दोगे तो भी गलत नहीं है। यहाँ गया जीरो प्लस दो किसके हैं, दो माइनस के, बराबर माइनस यू, यू की वैल्यू कितनी है, आप कहेंगे सर यू की वैल्यू हमारे पास कितनी है, माइनस का दो है, ये माइनस तो है ही पहले से, यू का गुणांक माइनस का दो बटा you square का गुणांक, you square का गुणांक कितना है आपके पास, आप कह देंगे सर चार है। अब ये आ गया आपके पास, आपने लिख दिया, देखिए यहाँ पर, ओ सॉरी, यहाँ पर u का गुणांक कितना है, u का गुणांक आपके पास है आठ, तो यहाँ पर लिखो आप u का गुणांक कितना है, प्लस का आठ है, और you square का गुणांक कितना है यहाँ पर चार है, ये आपने लिख दिया। ये माइनस का दो बराबर चार एकम चार, चार दूना आठ, माइनस का दो। आप देख चुके हो कि दोनों साइड क्या आ गई, यहाँ पर बराबर आ गई। तो पहली बात हमारी क्लियर। नंबर दो, शून्यकों का गुणनफल alpha dot beta is equal to आपके पास कांस्टेंट वैल्यू यानी अचर पद बटा you square का गुणांक।
मैंने u क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पर जो आपको द्विघात बहुपद दे रखा है वो x के रूप में नहीं देकर जो आपका चर वैल्यू है वो किस में दे दी, u में दे दी, तो u लिख सकते हैं। आप x भी लिखो तो भी गड़बड़ नहीं है। यह कि जीरो इंटू माइनस का दो, ठीक, ये गुणा है, आप गुणा का चिन्ह लगा सकते हैं, कंफ्यूज हो जाओगे नहीं। अब अचर पद, अचर पद कहाँ है यहाँ पर, आप कहोगे सर अचर पद तो यहाँ ही नहीं, है ही नहीं, तो आप इसको लिखोगे जीरो बटा यू स्क्वायर, यू स्क्वायर देखो कितना है चार, यह कि माइनस के दो को गुणा करेंगे जीरो से तो जीरो आएगा, जीरो में चार का भाग लगाएंगे तो जीरो आएगा, जीरो बराबर जीरो। अतः आप कह दोगे शून्य को वह गुणांकों का संबंध क्या होगा, सत्य है, गुणांकों का संबंध सत्य है। ये आपने यहाँ पर किया कि गुणांक और सम, जिसका जो संबंध है वो क्या किया आपने, सत्य बात बता दी यहाँ पर। आप चाहते हैं तो यहाँ पर u की जगह क्या लिख देते, एक से लिख देते, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। U की जगह t आ जाएगा तो यहाँ पर t का गुणांक और t स्क्वायर का गुणांक, यानी कि आपको उसकी जो प्रश्न जो आपको दिया है उसको समझना है कि वहाँ पर कांस्टेंट वैल्यू कौन सी है, आपके पास चर राशि कौन सी है। अगर आप पहचान जाओगे तो निश्चित तौर पर आपको कहीं कहीं भी परेशानी नहीं आएगी। ये आप ये मान के चलना आपके गुणनखंड करने की प्रैक्टिस चल रही है ये, क्योंकि आगे भी जो प्रश्नावलियाँ हम करेंगे सरल, वहाँ पर इस तरह की प्रैक्टिस नुमा ये प्रश्नों का हम उपयोग करेंगे, चाहे आपके गुणनखंड वाला टॉपिक हो, चाहे आपके ट्रिग्नोमेट्री वाला हो, सब में ये इनका उपयोग होता है ये गुणनखंड का। वहाँ पर हम सर्वसमीकाओं का उपयोग करते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, क्यूब वाला, स्क्वायर वाला, तो ये सारे के सारे आपको तैयार जब हो पाएंगे जब ये वाला पोर्शन आपका स्ट्रांग हो। ये मान के चलना है कि ये बिल्कुल जो आपकी बीजगणित है उसकी आत्मा है गुणनखंड। अगर आप आत्मा से परिचित नहीं हो पाओगे तो आप बीजगणित कैसे करोगे? और बीजगणित का कनेक्शन दूसरी गणित की जो शाखाएं हैं, चाहे वो अंकगणित हो, चाहे आपके ट्रिग्नोमेट्री हो, चाहे ज्योमेट्री हो, या एनी वन, जो भी जितने भी शाखाएं सब में बीजगणित का उपयोग होता है अलजेब्रा का। तो प्यारे विद्यार्थियों, गुणनखंड की प्रैक्टिस तो आपको करनी है। आप इस पुस्तक से, कक्षा नौ की पुस्तक से, कक्षा आठ की पुस्तक से, और जो भी जो हमारी सहायक जो पुस्तिकाएं होती है उनमें से जो भी आप प्रश्न लगे उनमें बिना देखे आप गुणनखंड करने की प्रैक्टिस करें। गुणनखंड आ गए तो ये मान के चलना है कि आपकी आदि गणित आ गई, ये पक्का मान के चलना है। और गुणनखंड नहीं आए तो फिर आप नहीं कर पाओगे सवाल। ये है। अब आगे बढ़ते हैं, इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड तो हम हो गया, फोर्थ भी हो गया। अब चलते हैं पांचवें वाले प्रश्न पर। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर पाँच की।
और क्वेश्चन नंबर पाँच बहुत ईजी है, हमने कर ली ऐसे प्रश्न। आपको पता है ये पूरा का पूरा बहुपद है, इसके शून्य ज्ञात करने हैं। शून्य ज्ञात करने का अर्थ है कि शून्य का मान यहाँ पर रखते ही उसका मान क्या हो जाता है, पूरे बहुपद का जीरो हो जाता है। देन ये आ गया जैसे एफ टी, अब एक्स की जगह टी ले लिया मैंने, तो टी स्क्वायर माइनस पंद्रह बराबर जीरो। अब इसको ले लेते हैं, टी स्क्वायर माइनस पंद्रह बराबर जीरो, पंद्रह को इधर ले जाओ पक्षांतरण करके, तो ये आ गया माइनस का इधर जाएगा तो प्लस का हो गया, स्क्वायर हटाएंगे तो अंडर रूट लगेगा, अंडर रूट, और जब अंडर रूट को हल करेंगे तो एक बार तो मान किसका आएगा, प्लस का, अंडर रूट पंद्रह, और एक बार किसका आएगा, माइनस का, अंडर रूट पंद्रह। ये ध्यान रखना, जब रूट में जब भी कोई भी मान हम हल करते हैं तो एक मान प्लस का आता है और एक मान किसका आता है, माइनस का आता है। अब देखिए यहाँ पर आगे, अब आपको जांच करनी है, सत्यता की जांच कि सत्य है कि नहीं जो आपने ये मान निकाले हैं। तो लो भाई सत्यता की जांच। सत्यता की जांच में आपको करना क्या है, सबसे पहले शून्य को का योग अल्फा प्लस बीटा बराबर वही माइनस क्या आएगा, एक्स का गुणांक यहाँ टी है तो यहाँ लिखेंगे टी का गुणांक, टी का गुणांक लिख दिया। वहाँ पर क्या लिखा था, यू का गुणांक लिखा था। कुछ भी आ जाए, एक्स आ जाए, वाई आ जाए, टी आ जाए, यू आ जाए, आपको यहाँ पर चेंज कर देना है। अब नीचे क्या लिखते हैं, लिखेंगे टी स्क्वायर का गुणांक, टी स्क्वायर का गुणांक। अब अल्फा प्लस बीटा, अल्फा कौन है यहाँ पर आपके पास, ये जो पहला मान है इसको अल्फा मान लिया, दूसरे को क्या मान लिया, बीटा मान लिया, यानी शून्य को का आ, जोड़ चाहिए आपको, तो ये आ गया आपके पास अंडर रूट पंद्रह प्लस का है ये, और ये किसका है, प्लस बी का मान कितना है, माइनस अंडर रूट पंद्रह बराबर माइनस टी। टी यहाँ पर देखो नहीं है तो यहाँ क्या आ गया जीरो। टी स्क्वायर का गुणांक कितना आ गया, इसके आगे कुछ भी नहीं है तो एक मानते हैं यहाँ पर टी स्क्वायर में, ये प्लस का ये माइनस का ये जीरो हो गया और ये आ गया जीरो, जीरो में एक का भाग लेगा, जीरो और माइनस जीरो यही है, तो ये आ गया जीरो। पहली कंडीशन आपने पूरी की। अब सेकंड वाली देखो, सेकंड वाले में शून्य को का गुणनफल बराबर वही क्या चाहेगा, अचर पद बटा टी स्क्वायर का गुणांक, अचर पद बटा टी स्क्वायर का गुणांक, अल्फा अंडर रूट पंद्रह गुणा बीटा माइनस का अंडर रूट पंद्रह बराबर अचर पद, अचर पद आपके पास पंद्रह है, किसमें है, माइनस में, तो माइनस का पंद्रह बटा टी स्क्वायर एक है, अंडर रूट पंद्रह गुणा अंडर रूट पंद्रह, पंद्रह आया, और क्या है ये यहाँ पर माइनस हो रहे, माइनस लग गया, ये माइनस का पंद्रह। अब आपने यहाँ पर कह दिया कि सर जो आपने एल एच एस और आर एच एस जो हमारे पास निकल कर आए हैं उन दोनों का मान बराबर है। अब बराबर होते हैं हम कह देंगे देखो यहाँ बराबर यहाँ बराबर, शून्य को का योग किया तो भी ठीक बैठा, शून्य को का गुणनफल किया वो तो भी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बिल्कुल ठीक बैठा, बराबर बैठा। तो हमने यहाँ पर कह दिया कि जो हमने जो मान निकाले हैं शून्य के निकाले हैं वो बिल्कुल सही है, और जो इनके जो शून्य के और शून्य को वो जो गुणांक है किस किस का, आप कह दोगे सर एक तो बहुपद के शून्यक और गुणांकों के मध्य जो संबंध है वो बिल्कुल क्या है, सत्य है। तो यहाँ पर नीचे लिख दोगे, अतः बहुपद टी स्क्वायर माइनस पंद्रह के शून्यक तथा इनके गुणांकों के मध्य जो संबंध है वो संबंध क्या है, सत्य है। इस तरीके से आपने इस पांचवें प्रश्न को भी बड़े बखूबी के साथ यहाँ पर पूरा किया। अरे पांचवा नहीं, कोई सा भी प्रश्न हो, आपको गुणनखंड आना चाहिए। आपको गुणनखंड आ गया तो इस प्रश्नावली पूरी आपके पास आ गई। ये मान के चलना, ये जो आ, जो बहुपद के शून्य ज्ञात करने वाला पैटर्न है वो आपकी जेब में आ गया। और भाई साहब अगर आपके पास गुणनखंड की अभ्यास नहीं है, आप गुणनखंड नहीं कर पा रहे हो, तो आपकी कलम यहीं रुक गई। प्यारे विद्यार्थियों, आज ज़्यादा से ज़्यादा, कम से कम नहीं तो बीस आप कक्षा नौ आपकी पुस्तक रखी हुई है कक्षा नौ की, उसमें से आप गुणनखंडों को छाट के गुणनखंड करें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें गुणनखंड करने की। विधि कोई सी भी ले सकते हैं, ऐसा नहीं मैंने जिस विधि से गुणनखंड कर रहा हूँ आप भी उस विधि से करें, आपको छूट है। और आगे जो प्रश्नावली आएगी, प्रश्नावली चार, वहाँ पर हम गुणनखंड ही सिखाएंगे आपको कंप्लीट। ये मान के चलें, वहाँ पर बहुत सारी विधियाँ होगी आपके पास, ब्रजगुणन विधि, बहुत सारी विधियाँ होगी वहाँ पर, तो वहाँ पर गुणनखंड सिखाएंगे, इधर से समीकरण हल करना सिखाएंगे। तो लेकिन आप जो पूर्व की जो कक्षा आठ है वो आके जो गुणनखंड है उसको अच्छे तरीके से तैयार कर लेना, इसको मेरी आपको सलाह मान लेना। और ये सलाह जो मैं दे रहा हूँ आपके फ्यूचर के लिए, आपके फ्यूचर को ब्राइट करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत ये मान के चलना कि आपको एक नई दिशा दे देगी गणित में, अगर आपने गुणनखंड को अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया। क्योंकि गुणनखंड ये मान के चलना कि गणित की आत्मा है, और आत्मा से परिचय अगर आपका हो गया ना अच्छे से, तो आप गणित के बहुत अच्छे शिक्षक साबित होंगे। अब चलते हैं इसका पहले का जो लास्ट वाला छठा वाला प्रश्न है उस पर हम बात करते हैं। इसका देखो पहले का लास्ट वाला प्रश्न बात कर रहे हैं, तीन एक्स तीन x square minus x minus चार, इसके आपको वही गुणनखंड करने हैं। मैंने यहाँ पर इसको एफ एक्स के रूप में लिखा, f x is equal to three x square minus x minus के चार बराबर जीरो, क्योंकि जीरो होगा तभी शून्य एक निकलेगा। अब इसके आपको गुणनखंड करने हैं, गुणा करने पर तो बारह एक्स स्क्वायर आना चाहिए, जोड़ने पर माइनस का एक्स आना चाहिए। तो आपके पास आ गया तीन एक्स स्क्वायर माइनस का चार एक्स प्लस का तीन एक्स माइनस का चार बराबर जीरो। मैंने इसी को तोड़ा किसको, माइनस का एक्स को। आपको पता है प्लस का तीन एक्स में से माइनस का चार एक्स गया तो माइनस का एक्स बचा, वो टुकड़े हो गए, और दोनों को गुणा करेंगे तो चार तीन बारह माइनस के बारह एक्स स्क्वायर के बराबर हो गया। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों को आपको करना क्या है, इन दोनों में से जो कॉमन संख्या वो निकाल लो। यहाँ पर कॉमन आ गई एक्स, तो ये आ गया तीन एक्स माइनस का चार प्लस ये दोनों में एक कॉमन आ गया तीन एक्स माइनस चार बराबर जीरो। कई बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं कि सर ये एक कहाँ से लिख दिया है, इन दोनों में कॉमन नहीं आ रहा, तो एक तो सब में कॉमन आता है, ध्यान रखना।
तो इन दोनों में से आप कॉमन ढूंढना आपको, तो आ गया तीन एक्स माइनस चार, यहाँ पर आ गया एक्स प्लस एक बराबर जीरो। इस ब्रैकेट को जीरो के बराबर ले लो तो तीन एक्स माइनस चार बराबर जीरो, तो तीन एक्स बराबर चार, तो एक्स बराबर चार बटा तीन। पहला शून्य का आपने निकाल लिया, अब दूसरा निकालेंगे, एक्स प्लस एक बराबर जीरो, तो एक्स बराबर माइनस का एक। आपने दोनों शून्य के यहाँ पर प्राप्त कर लिए, एक शून्य तो आ गया आपके पास चार बटा तीन और दूसरा शून्य जो आपने निकाला वो आ गया माइनस का एक। अब आपको जांच करनी है। अब जांच करने के लिए क्या करोगे आप, सबसे पहला काम वही शून्यकों का योग अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी अपॉन ए, यही तो लिखा है मैंने आपको। आप चाहो तो माइनस बी अपॉन ए के रूप में लिख लो, चाहो तो आप वो माइनस क्या एक्स का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक, चाहो आप इस तरीके से लिख लो। दोनों को जोड़ो, चार बटा तीन प्लस ये माइनस में तो इसको कोष्टक में लिख दो माइनस का एक बराबर माइनस बी। आप देखो क्या है यहाँ पर माइनस का एक, माइनस पहले था यहाँ पर माइनस और आ गया बटा ए कितना है यहाँ पर तीन है। देखो चार बटा तीन माइनस का एक बटा एक बराबर ये आ गया प्लस का एक बटा तीन, तीन लघुत्तम आ गया, एक बार गया चार माइनस एक का भाग तीन में दिया तीन बार गया तीन एकम तीन बराबर एक बटा तीन, चार में से तीन गया तो एक बटा तीन बराबर एक बटा तीन। लो पहली टेंशन तो हमारी कम हो गई, हमने जोड़ वाली कंडीशन निकाल ली। अब सेकंड है आपके शून्य को का गुणनफल अल्फा डॉट बीटा माइनस बराबर क्या आता है यहाँ पर सी अपॉन ए। सी क्या है यहाँ पर अचर पद है, सी क्या है यहाँ पर अचर पद है, और ए क्या है, ए आपके पास ये है एक्स स्क्वायर का गुणांक। लो दोनों को गुणा कर लो, चार बटा तीन गुणा माइनस का एक, सी सी बोले तो कितना आ गया माइनस का चार आ गया, ए ए बोले तो कितना आ गया तीन आ गया, चार को माइनस का एक से गुणा किया तो माइनस का चार बटा तीन बराबर माइनस का चार बटा तीन। ये आपके पास आ गई स्थिति। अब आप कह दोगे इसमें भी बराबर है, यहाँ पर भी एल एच एस और आर एच एस बराबर है, अतः जो बहुपद के जो शून्य और जो गुणांकों के मध्य का जो रिलेशन है वो बिल्कुल क्या है, ट्रुथ है, यानी सत्य है, ये सत्य है। इस तरीके से हमने पहले प्रश्न को पूरा किया। हाँ डियर स्टूडेंट, आज हमने यहाँ पर चार प्रश्नों पर ये अभ्यास किया है। हमारा आज छोटा सेशन मैंने इसलिए रखा है क्योंकि आपको आज गुणनखंडों का अभ्यास करना है। जितने भी तरह के आपको प्रश्न मिल जाए गुणनखंड से संबंधित, आपको गुणनखंड करना है। शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल वाली बात करो या नहीं करो, आपको गुणनखंड की प्रैक्टिस करनी है। कम से कम बीस बीस गुणनखंड आपको करने हैं। और गुणनखंड करने के बाद में फिर जो हमारा सैटरडे और संडे को जो आपके पास प्रश्नावली फर्स्ट और प्रश्नावली सेकंड का जो टेस्ट पेपर होगा, वहाँ पर आपको मैं इस पुस्तक के जो दे रखे हैं प्रश्नावली के या एग्जाम्पल्स का एक भी प्रश्न आपको नहीं दूंगा, आपको दूसरे प्रश्न दूंगा जिससे कि मुझे पता लग जाए कि आप रटते हो या समझते हो।
तो जो अगले संडे को जो आप टेस्ट पेपर दोगे, आपको बिल्कुल जो शुक्रवार की क्लास होगी उसमें नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बिल्कुल पीडीएफ के रूप में पेपर मिलेगा और उसको सरल करना प्रश्नावली एक और प्रश्नावली दो का। तो इसलिए अभ्यास अभी से शुरू कर दें। आज प्यारे विद्यार्थियों लगभग 25-26 मिनट की ही आपकी क्लास है और इस क्लास को छोटी बनाने का मेरा उद्देश्य इतना सा है कि आप बिल्कुल ये द्विघात बहुपद है उसको आपको सरल करना आना चाहिए। प्यारे विद्यार्थियों स्वस्थ रहें और बिल्कुल पढ़ते रहें और अपने जो गणित के कौशल को विकसित करते रहें। इतना ही कहकर मैं आज अपनी बात को समाप्त करता हूँ। Thank you.